नमस्कार, जय हिंद। बनारस वाराणसी के BHU Banaras Hindu University से खबर आ रही है कि लगभग एक hostel के 50 से 55 बच्चे जो वहां पढ़ रहे थे उनकी आंखों में कुछ ऐसी दिक्कतें नजर आ रही हैं जिसकी वजह से उनकी आंखों की रोशनी चली जा रही है और उनको ठीक होते होते लगभग 14 से 15 दिन लग जा रहे हैं। आइए समझते हैं कि ऐसे केसेस आखिर बढ़ क्यों रहे हैं और ये क्यों कंसंट्रेटेड होता है कुछ पॉकेट्स में, क्या ऐसे कंडीशंस बनती हैं। आप सभी का स्वागत है। आप देख सकते हैं कि लगभग हर न्यूज़ चैनल और हर पेपर में ये चीज़ निकल के आ रही है कि हाँ, ऐसा कुछ फैल रहा है। चालू होता है ये कि दो तीन स्टूडेंट्स पहुंचते हैं BHU एडमिनिस्ट्रेशन के पास और कहते हैं कि मेरी आंखों में दिखना मुझे बंद हो गया है या कम दिख रहा है। प्रशासन इसको उस समय बहुत गंभीरता से नहीं लेता है। जब ये बहुत तेजी से फैलता है बच्चों में, 20 फिर 30 फिर 50 बच्चे इसकी चपेट में आते हैं और वाकई में उनको दिखना कम हो जाता है, तो प्रशासन इसको गंभीरता से लेते हुए एग्जाम्स को पोस्टपोन करता है। पर समझने की यहाँ बात कुछ लगभग आप अगर देखें तो एक hostel है जिसको Raja Ram Mohan Rai hostel के नाम से जाना जाता है, वहां पे almost 50 to 55 students are infected with this और सिर्फ इसी hostel में अभी तक की खबर के हिसाब से आया है। तो ये कहा जा रहा है कि कुछ फ्लू केसेस होते हैं, eyeflu केसेस होते हैं, जो कि भारत में लगभग बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर आप वाराणसी या BHU की बात करें तो इस hostel में जब किसी से स्प्रेड हुआ होगा तो शायद हो सकता है कि ये संक्रमण जो इतना तेजी से फैल रहा था शायद उसी के hostel के लोगों को चपेट में ले लिया या ले लिया उसने, और ये बहुत तेजी से वहां पे पैर पसार रहा था, जिससे हड़कंप मचने की वहां पूरी स्थिति बन चुकी थी। वैसे अभी एक कमेटी बनाई है 10 लोगों को जो इसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। वैसे अगर आपको बताया जाए तो eyeflu या फिर conjunctivitis अगर कहा जाए तो तीन प्रकार से बन सकती है। पहला होता है वायरल conjunctivitis, जो कि किसी वायरस के कारण हो सकती है, जैसे अडीनो वायरस है, कॉमन फ्लू वायरस है, उसके कारण हो सकती है। हो सकता है कोई एलर्जिक conjunctivitis हो, हो सकता है आपकी आंखों में पॉलन ग्रेन्स जो कि पेड़ों से गिरते रहते हैं, हवाओं के माध्यम से आपके आंखों तक पहुंच सकते हैं, उससे भी हो सकती है, जिससे आंखें लाल होने लगती हैं। बैक्टीरियल conjunctivitis अगर आप देखेंगे तो यहां पे आंखों में वाकई में काफी डैमेज हो जाता है और दोनों जो आपका सफेद हिस्सा होता है आंख का, जो लुब्रिकेंट प्रोवाइड करता रहता है, उस पर डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है। इची आईज बन जाती हैं, पिंक कलर की आईज दिखने लगती हैं। तो ये तीनों हो सकते हैं रीजंस इस बीमारी के या फिर इस eyeflu के फैलने के। खैर, advisory जारी की गई थी और लगभग कहा जा रहा है कि 10 से 15 दिनों में इंफेक्शन ठीक भी हो जा रहा है। पर रीजन समझने के लिए यह है कि बार-बार आखिर ऐसा क्यों हो। खैर, जब ये ऐसी सिचुएशन बनती है तो क्या-क्या होता है, एक अनुमान लगाया जा रहा है कि एक pink red tinged eye irritation भी हो सकती है, वाटरी आई हो सकती है, आप देखेंगे सफेद सफेद लुब्रिकेंट बहुत तेजी से निकलने लगता है, आंखों में दर्द हो सकता है, सोर थ्रोट की हो सकती संभावना हो, आप लाइट के प्रति सेंसिटिव हो जाएंगे, आई क्रिस्टलाइन्स आपके जो देखेंगे they would be actually आप देखेंगे यहां जमे हुए आपको मिलेंगे, स्वोलन आईलिड्स, आंखें आपकी छोटी छोटी लगने लगेंगी, ये जो बाहरी हिस्सा है ये थोड़ा सा बड़ा लगने लगता है, स्वोलन हो जाती है।
ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ BHU की बात है। अगर आप इस बीमारी को पूरे भारतवर्ष में अगर देखें आई फ्लू का, तो बिल्कुल कुछ ऐसे सीजन्स आते हैं जहां पे आई फ्लू बहुत तेजी से फैलता है। वैसे ही एक नाम दिया गया था the Madras eye. North east monsoon जब गुजर रहा था तो बे ऑफ बंगाल से पानी उठा के चेन्नई और उस पूरी एरिया में अच्छा खासा पानी बरसाता है। ह्यूमिड कंडीशंस में अगर थोड़ा बहुत टेम्परेचर भी मौजूद हो तो ये जो वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं ये बहुत अच्छे से थ्राइव करते हैं। और यही देखने को मिल रहा था कि मद्रास आई इसका नाम रखा गया इस डिजीज का, जो कि मद्रास या चेन्नई के पूरे लोगों में अगर आप देखें तो एक बहुत दहशत फैल गई थी। बहुत तेजी से ये आई फ्लू या पिंक आई फैल रहा था। अब इसको रोकने का तरीका सिर्फ इतना है कि आप आइसोलेट कर दें जिसको भी ये हुआ है, क्योंकि अगर ये किसी के भी संपर्क में आते हैं तो संभावना पूरी होती है कि जिसके भी संपर्क में उसको भी होगा। ये हो सकता है कोई ऐसी चीजों को टच करने से जो कि इंफेक्शन फैला सकती है, या फिर अगर आपने हाथ पे हाथ लगाए हुए और ये हाथ आप कहीं और लगाते हैं तो वहां से भी ये फैल सकता है। कुछ इन्फेक्शियस टीयर्स भी होते हैं जिसके थ्रू ये फैल सकता है, तो संक्रमण बहुत तेजी से हो सकता है। परंतु ये सिर्फ, फिर से बात अगर की जाए तो सिर्फ उतना ही सीमित नहीं है। मुंबई में भी लगभग यही केस देखने को मिला। मुंबई में अच्छा खासा बरसात हो रही थी और अचानक से केसेस बढ़ने लगे, लोग वहां के भी परेशान हो गए। तो बात वही निकल के आती है, when the humidity in the air increases during the rainy season, the environment becomes a breeding ground for such microorganisms or maybe such thriving of the bacteria or the viruses, और ये फैलने लगते हैं। हालांकि कोविड नाइनटीन के बाद से अगर आप देखें तो सरकार काफी अपने आप को दुरुस्त रखी है। अब इस पूरे सेशन का एक मुद्दा था कि क्या भारत वाकई में किसी और वायरल अटैक के लिए तैयार है, क्या हमारे पास प्रिपेयर्डनेस है। आप अगर देखेंगे Indian Council of Medical Research advisory जारी कर रहा है लगातार। अगर एडिनो वायरस के केस बंगाल में बढ़ रहे थे, अगर एच थ्री एन टू के केसेस साउथ इंडिया या फिर अगर आपके नॉर्थ वेस्ट इंडिया में बढ़ रहे तो तुरंत इसकी advisory जारी की गई थी और बोला गया था कि आप इसको ऐसे ट्रीट कर सकते हैं ताकि भारतवर्ष पूरा एक यूनिफॉर्म चीज लेके चले। भारत अगले अटैक के लिए या किसी भी ऐसे वायरल अटैक या बैक्टीरियल अटैक के लिए क्या तैयार है कि नहीं, इसके लिए कुछ पॉइंट्स हम आपको देना चाहेंगे जो शायद इस एग्जाम के लिए जरूरी हो सकता है। प्रधानमंत्री Ayushman Bharat infrastructure mission PM अभीम, ये कुछ इनिशिएटिव्स हैं जो हम लोगों ने ऑलरेडी ले रखे हैं, जहां पे हम इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके एक यूनिफॉर्म कंडक्शन से लेके दवाइयों से लेके वेलबींग सेंटर से लेके सब कुछ हम इंटीग्रेट करना चाह रहे हैं। नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के तहत, one health consortium and integrated health information platform के तहत हम लोग कोशिश कर रहे हैं that our preparedness level will go above, so that ऐसा कोई भी वायरल अटैक हो, क्योंकि कोविड नाइनटीन के बाद दुनिया सहम गई है।
अब हम किसी भी ऐसे वायरल अटैक के लिए पहले से तैयार रखने की अपने आप को पूरी कोशिश करते हैं और हमारे पास अब कुछ परमानेंट स्ट्रक्चर्स बन चुके हैं। इतना ही नहीं, हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारे पास अगर आप देखें तो इन वायरल इन्फेक्शन से, ऐसे कोई भी इंफेक्शन से लड़ने के लिए पीएम भीम जो फोकस कर रहा है strengthening the health care systems through enhanced capacity of National Centre for Disease Control and establishment of health and wellness centres. अगर आज आप नया रुझान देखेंगे तो हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स काफी बनाए जा रहे हैं, क्योंकि काफी हद तक कहा जा रहा है इन वायरस अटैक्स को रोका जा सकता है अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो। अगर आपको बिना ही एंटीबायोटिक दिए ठीक किया जाएगा तो आपकी बहुत ज्यादा आपकी अंदर की इम्यूनिटी बढ़ सकती है। नेटवर्क ऑफ लेबोरेटरीज बनाया जा रहा है ताकि एक दूसरे से शेयर कर सके अपना एक्सपीरियंस और दवाइयां जो भी निकल के आ रही हैं साझा कर सके अपने अपने रिपोर्ट को। One Health Consortium aims to initiate cross-cutting collaborations between animal, human and environmental health. एक जो नई बात आजकल निकल के आ रही है, जूनोटिक डिजीजेस। एनिमल और ह्यूमन जब तक दूर दूर थे, जूनोटिक डिजीजेस का हमें बहुत डर नहीं था। आज घटती स्पेस, अर्बनाइजेशन का बढ़ना और ह्यूमन का एनक्रोच करना एनिमल हैबिटेट्स में कहीं ना कहीं इन बीमारियों को पास ले आया है और आज जितनी बीमारियां एनिमल किंगडम की थी वो लगभग ट्रांसफर होने लगी हैं ह्यूमन किंगडम में भी। तो यहां पे हमें बहुत अच्छी तरह समझना होगा कि हमें हमारी एक्टिविटीज, अर्बनाइजेशन, लाइफस्टाइल और जिस कदर से हम अपना पैर पसार रहे हैं, हमें कहीं ना कहीं उसमें रुकाव लाना पड़ेगा। अदरवाइज हम इस पूरे डिजीज और महामारी के जंजाल में फंसे रहेंगे। अगर हमें निकलना है तो हमें अपने ऊपर वर्क करना पड़ेगा और ये सबकी जिम्मेदारी बनती है। एनिमल्स का kingdom, let's not encroach into them, otherwise zoonotic diseases होंगी ही होंगी। आज के लिए बस इतना ही। mains के पर्सपेक्टिव से सोचिएगा कि आज के सेशन से आपको मिला है कि क्या भारत प्रिपेयर्ड है, हमारे पास क्या प्रिपेयर्डनेस टूल्स हैं। जो आपको लास्ट के चार पांच पॉइंट दिए हैं, ये भारत का प्रिपेयर्डनेस दिखाता है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you so much, take care, जय हिंद।